पती को पत्नी नी जान से मारने की कोशिश की घायल पती को परिजनों ने कराया अस्पताल में भरती रविवार की देरा थानकोसी कलाम की कस्पा चौकी शेत्रांतगर्त राठोर नगर के रहने वाले एक व्यक्ति एहसान को उसकी पत्नी ने मौत के घाट उतारने की कोशिश की इस जोनान पत्नी ने पत्नी के गले में धारदार हतियार से प्रहार करते हुए घायर कर दिया मामली बातों को लेकर परिवार में विवाद होते रहते हैं लेकिन चोड़ी सी बात पर एक पत्नी ने अपनी पती को धारदार हतियार से घायल कर दिया अपने उपर हमले को देख जागे हुए पती ने सामने शूर मचाना शुरू कर दिया शूर मचते ही उसके परिवार के लोग घटना सल पर पहुँच गए और घायल युवक इनसान को देख होश उड़ गए युवक एहसान लहु लुहान की हालत में अपने बिस्तर पर पड़ा हुआ था घटना को गंभीरता से लेते हुए परिजनों ने देही अधायल युवक इहसान को स्थानी अस्पताल में भरती करा दिया वही परिजनोंने घटना को लेकर ठाना पुलिस एवं डाइल हंडृड पुलिस को सूचना दे दी सुचना पर पहुंचे पुलिस ने पूरे मामले को लेकर परेजनों से जानकारी की परेजनों ने पुलिस से न्याय की गुहार लगाते हुए अपने पती पर हमले करने वाली पत्नी के खिलाफ कानूनी कारवाही कीम बांगी परेजनों ने बताया कि युवक एहसान पतनी ने घर में रखे धारदार हत्यार से जानलेवा हमला किया था, हमला करने का कारण जानने को पलिस जांच कर रही है कोसी कला मतुरा से यूपी क्राइम नियूस के लिए समवाताता सुनिल अनंत के डिपूर्ट यूप परता है क्या नियूं कियो हम्ला किया हा उनर्षान करने मामले की पता जी मांबी में उगला हो गातॉ rok यह राठ्ट अनगर कोसी गला ह। पुलिस को सूचना कर दी। पुलिस को सूचना कर देजिए एकसौ बारे नंबर पर। पुलिस कारवाई कर रही है तो क्या चाथो गईो अधा हुआ है ये चाहते हैं जी बाइब को कके इंधा पिस बंद पे लिया जा वो बताए कियो मारा है किसलिये मारा है क्या मैटर है रेपोटर दर्ज हो गरेज ही हाइजिभर नवय दा